वागर्थाविव संपृक्तौ वागर्थ प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वंदे पार्वती परमेश्वरौ। आज का जो विषय है शैव धर्म। शैव धर्म क्या है? शिव से जो संबंधित धर्म है, भगवान शिव की पूजा या भगवान शिव के उपासक जिस धर्म के अंतर्गत हमें उपलब्ध होते हैं वो शैव धर्म कहलाता है, जिसके अंतर्गत शिव को ही इष्ट माना जाता है। जो शिव है उससे संबंधित जो धर्म है वह शैव धर्म है। उनको ही इष्ट मान करके उनकी पूजा अर्चना, उनकी उपासना किए जाने का विधान है। तो शिव के जो अर्चक हैं, शिव के जो उपासक हैं, वो शैव कहे जाते हैं। जैसे आप सभी जानते हैं कि सृष्टि का पालन पोषण करने वाले जो देव हैं भगवान विष्णु हैं, और वहीं उस सृष्टि का संहार करने वाले जो देव हैं वो रुद्र हैं, भगवान शिव कहे जाते हैं। रुद्र के विभिन्न नाम भी हमें उपलब्ध होते हैं, या कहें इस जो शिव है ये प्राचीन जब ग्रंथों का अध्ययन करते हैं, जैसे वेद है, उपनिषद है, इन ग्रंथों को जब हम देखते हैं तो शिव नाम से नहीं, अधिक रुद्र के नाम से अधिक हमें प्राप्त होते हैं। शिव का उल्लेख भी आता है, यजुर्वेद के अंतर्गत भी हम उसको प्राप्त करते हैं, लेकिन रुद्र के रूप में उस शिव की उपासना, उस शिव की अर्चना अधिक हम प्राप्त करते हैं। वेद के अंतर्गत जो रुद्र है उनके विभिन्न नाम हम प्राप्त करते हैं, जैसे ईशान है। हम जब ऋग्वेद को देखते हैं तो उसके अंतर्गत जो समस्त मध्य लोक का सर्वश्रेष्ठ अधिपति है वह ईशान है। इसी प्रकार से भव है। भव, शर्व एवं रुद्र के बाण कल्याणप्रद होने के लिए इसकी प्रार्थना हमें प्राप्त अथर्ववेद के अंतर्गत उपलब्ध होती है। तो रुद्र का विस्तृत एवं व्यापक वर्णन हमें ऋग्वेद आदि ग्रंथों के अंतर्गत प्राप्त होता है।